Welcome to tips electrical. इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं कि करंट एंड voltage क्या होता है। इस वीडियो में हम लोग आप लोगों को करंट एंड voltage का डिफिनीशन ही नहीं बल्कि एक्चुअली में करंट क्या होता है एंड voltage क्या होता है को फील कराने वाला हूँ। जब आप इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे ना तो आप करंट और voltage तो दूर आप TiPS ELECTRICAL को भी नहीं भूल पाओगे। तो होप आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि करंट क्या होता है। Current basically flow of charge होता है। जैसा कि आप लोग ये डायग्राम देख पा रहे होंगे, आ, ये एनिमेशन वीडियो देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हमने कंडक्टर लिया है, कंडक्टर को किसी voltage सोर्स से कनेक्ट कर दिया है एंड यहाँ पर लाइट भी लगा दिया है, एक बल्ब, ठीक है। जब यह सर्किट लाइट से कनेक्ट होता है, मतलब सर्किट क्लोज होता है और यहाँ पर हमने कुछ voltage दे रखा है, तो इससे करंट, देखो आप लोग देख पा रहे होंगे कि इस प्रकार से करंट फॉलो हो रहा है। मीन्स यहाँ पर करंट फॉलो नहीं होता है बल्कि चार्ज फॉलो होता है। जब किसी कंडक्टर से, जब किसी electrical कंडक्टर से चार्ज का फॉलो होता है तो हम उसे बोलते हैं कि करंट फॉलो हो रही है। मीन्स तो करंट जो होता है फॉलो ऑफ चार्ज होता है। यही डिफिनीशन है, द फॉलो ऑफ चार्ज को ही हम लोग करंट बोलते हैं, ठीक है। मतलब चार्ज को हम लोग क्यू से इंडिकेट करते हैं एंड करंट को हम लोग आई से इंडिकेट करते हैं। करंट का जो यूनिट होता है एम्पियर होता है और हम इसे ए से इंडिकेट करते हैं। तो आप लोग समझ पाए होंगे कि बेसिकली करंट क्या होता है। करंट जब किसी electrical कंडक्टर में चार्ज का फ्लो होता है तो हम उसे बोलते हैं करंट, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, अगर ये सर्किट क्रॉस हो जाएगा ना तो इससे चार्ज फ्लो नहीं होगा। इलेक्ट्रॉन्स और या प्रोटॉन्स जो भी चार्ज कैरियर्स है वो जहाँ के तहाँ ही रुका रहता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स किसी मटेरियल का ही पार्ट होता है, ठीक है। तो आप लोग इस वीडियो को, सॉरी, इस कंसेप्ट यानी कि करंट को समझ पाए होंगे, करंट समझ गए होंगे। तो अब हम समझते हैं कि voltage क्या होता है। Voltage को समझने के लिए सबसे पहले इस वीडियो, इस, इस पिक्चर को आप लोगों को देखना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर हमने कॉपर वायर को दिखाया है, इसके अंदर ये व्हाइट कलर का प्रोटॉन्स है एंड जो ग्रीन कलर का घूम रहा है इसके अराउंड में वह इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक है। मीन्स यही हमारा चार्ज कैरियर है जो कि फ्लो होता है, ठीक है। अब क्या है, विदाउट पावर सप्लाई का मतलब विदाउट एनी बैटरी का और यानी जनरेटर का या electricity का, या जो इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स जो भी चार्ज कैरियर होते हैं कंडक्टर के अंदर इस प्रकार से होते हैं, ठीक है। अब हम इसे ये फ्लो नहीं हो पा रहा है तो इसे फ्लो कराने का व्यवस्था सोचते हैं। तो फ्लो कराने के लिए इस कंडक्टर के टर्मिनल के ऊपर अगर हम पोटेंशियल डिफरेंस बनाएंगे तो यह चार्ज क्या होगा, इस कंडक्टर से फ्लो होने लगेगा। मीन्स इधर से ज़्यादा एनर्जी देंगे और इधर कम एनर्जी रहेगा तो current इस प्रकार से फ्लो होने लगेगा। होप आप लोगों को हम क्या समझाने वाले हैं वो समझ पाए होंगे। चलिए दूसरे वीडियो में देखते हैं कि आप लोग जानते हैं कि जितने भी इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स जो होते हैं सब मटेरियल यानी कंडक्टर का पार्ट ही होता है। तो इस प्रकार से न्यूक्लियस होता है और उसके चारों तरफ से इलेक्ट्रॉन्स घूमते रहते हैं। ये बेसिक है, इसको छोड़िए, मैं दूसरा वीडियो, दूसरा पिक्चर दिखाता हूँ आपको। इस वीडियो को देखिए, यहाँ से बहुत कुछ क्लियर होने वाला है। जैसे कि पहले की पिक्चर में आपने देखा था कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स है ग्रीन कलर वाले, आ, बस कंडक्टर के इनसाइड ही मूवमेंट कर रहा था, बट बाहर की ओर नहीं जा रहा था। जैसे ही हमने इसको बैटरी से कनेक्ट किया, यह इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होना स्टार्ट कर दिया। मीन्स इस कंडक्टर से current फ्लो हो गया। अब क्या समझ पा रहे हैं यहाँ से आप लोग कि current को फॉलो कराने के लिए जो एनर्जी की ज़रूरत होता है, एक्सटर्नल एनर्जी की ज़रूरत होता है, उसे ही हम लोग बोलते हैं क्या, voltage. इस बैटरी के अंदर क्या है, voltage है। सभी कंडक्टर के अंदर चार्ज भरे होते हैं, बस हमें एनर्जी देने की ज़रूरत होती है। तो हम क्या करते हैं, जनरेटर की एक हायर पोटेंशियल और एक लोअर पोटेंशियल से कनेक्ट कर देते हैं, इसके थ्रू current फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है, या बैटरी से जोड़ देते हैं, इसके थ्रू current फ्लो होना स्टार्ट हो जाता है। और current का जो काम होता है, जो उसका हमें फ़ायदा होता है, उसका हम यूज करते हैं। लाइट जलाते हैं, पंखे जलाते हैं, इंडस्ट्री में जो भी चीज़ें हैं सारे कुछ को यूज करते हैं। तो होप आप लोग समझ पाए होंगे कि voltage क्या है अभी तक। Voltage बेसिकली current को फ्लो कराने के लिए एक पोटेंशियल डिफरेंस है, मीन्स यह एक प्रकार का एनर्जी है। ठीक है, एक और इमेज से आपको क्लियर हो जाएगा। आप लोग इस इमेज को देख पा रहे होंगे कि क्या है। इस इमेज में मैं आप लोगों को पहले एक्सप्लेन कर दूं। ये जो पाइप देख रहे हो आप लोग, ये एक electrical कंडक्टर मान लो, ये एक प्रकार का electrical कंडक्टर है। एंड ये जो पंप लगा हुआ है या voltage सोर्स होगा, बैटरी होगा या तो जनरेटर होगा, ठीक है। एंड यहाँ पर जो फैन घूम रहा है ये हमारा लोड हो जाएगा, ठीक है। और यह कंडक्टर का दो टर्मिनल हो जाएगा, एक ये टर्मिनल है और एक ये टर्मिनल है, ठीक है। और यहाँ पर हमने एक वाटर टैंक लगा दिया है, राइट। अब क्या है कि बेसिकली पहले क्या है कि कंडक्टर के अंदर पानी भरा हुआ है। जब आप देख पा रहे होंगे कैसे आ रहे हैं तो पानी भरा हुआ है, ठीक है। मीन्स इसके अंदर में current भरा, चार्ज भरा हुआ है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पर पंप नहीं चलेगा, ठीक है, यहाँ पर अगर पंप नहीं चलेगा तो यह पानी का जो प्रेशर है ना यहाँ पे नहीं आएगा। और यहाँ पे अगर पानी का लेवल सेम होगा, अगर इस प्रकार से ही सेम रहेगा तो पानी नहीं फ्लो होगा, ठीक है, कंडक्टर से पानी फ्लो नहीं होगा। तो क्या है कि पानी जो है हमारा यहाँ पर, वाटर जो है हमारा चार्ज का काम करता है, वाटर जो है हमारा चार्ज का काम करता है, और ये जो पाइप है कंडक्टर का काम करता है, ये बैटरी और जनरेटर का काम करता है, ठीक है। और ये फैन जो है हमारा लोड, बल्ब वगैरह जो भी हम electricity में यूज करते हैं उसको इंडिकेट करता है। तो इस वीडियो से आप लोग क्या समझ पा रहे हैं, voltage क्या है? बेसिकली किसी कंडक्टर के अंदर, यहाँ पर क्या है कि पानी, ये अगर पंप नहीं रहेगा, पंप नहीं लगाएंगे तो इससे होकर के क्या है, पानी फ्लो नहीं होगा। उसी प्रकार से किसी कंडक्टर के अंदर चार्ज तो होता है, लेकिन उसको फॉलो होने के लिए किसी प्रकार का एनर्जी चाहिए, फोर्स चाहिए, तो वह फोर्स जो है उसको नहीं मिल पाता है। तो जब बाहर से हम बैटरी जोड़ते हैं या electricity जोड़ते हैं तो उसके अंदर से इलेक्ट्रॉन फ्लो होना स्टार्ट होता है। जस्ट लाइक यहाँ पर कि जैसे ही हम यहाँ पर पंप को चालू किए, इससे आ, पानी का फ्लो होना स्टार्ट हो गया, जो कि हायर पोटेंशियल से लोअर पोटेंशियल की ओर फ्लो होता है। मतलब यहाँ पर हाई पोटेंशियल है और यह लो पोटेंशियल है। यहाँ का पोटेंशियल और यहाँ का पोटेंशियल अगर डिफरेंस नहीं होगा तो ये पानी का फ्लो नहीं होगा, तो चार्ज भी फ्लो नहीं होगा। मीन्स अब क्लियर है कि आप लोग समझ पाए होंगे कि voltage क्या होता है। Voltage बेसिकली current को फ्लो कराने के लिए एक एक्सटर्नल पोटेंशियल एनर्जी होता है। मतलब चार्ज को वन पॉइंट से, किसी चार्ज को वन पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक ले जाने में किया हुआ एक कार्य होता है, एक वर्क होता है। द पोटेंशियल यूज किया जाता है उसे ही हम लोग बोलते हैं voltage. मतलब कि किसी भी चार्ज को वन पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक अगर हम उसे कैरी कराते हैं, उसके अंदर जो एनर्जी लगता है, जो एक्सटर्नल एनर्जी यूज करते हैं बैटरी से, जनरेटर से, वो उसी को हम लोग voltage कहते हैं। बेसिकली यह चार्ज क्या होता है, कंडक्टर के अंदर होता है और इसे जब तक एक्सटर्नल एनर्जी हम नहीं देंगे यह एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक नहीं जा पाता है। इसके लिए हमें आ, इसके लिए हमें बाहर से बैटरी जोड़ना पड़ता है और फोर्स देना पड़ता है ताकि यह फ्लो हो, तो हम इसे कहेंगे कि current है और इसका यूज कर पाएंगे। तो होप आप लोग समझ गए होंगे कि एक्चुअली में voltage क्या होता है एंड current क्या होता है। Thanks so much.